तो चलिए बच्चों, राधे राधे, जय श्री कृष्णा, गुड आफ्टरनून और जय हिंद। तो चलिए इसी जय हिंद के साथ आज अपनी क्लास एकदम टाइमली स्टार्ट करते हैं। हम लोग बज चुके हैं दोपहर के एक और आ चुके हैं हम लोग एक प्लेटफॉर्म पे। तो जैसा कि मैंने प्रॉमिस किया था कि हम लोग बिहार कांस्टेबल की क्लास में मिलेंगे, तो बिल्कुल मिल चुके हैं और उम्मीद है कि आप सब भी पूरे उत्साह से भरे होंगे। तो चलिए आज की क्लास यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। बाकी आप लोगों को मैंने कई बार बताया है कि जो भी बच्चे बिहार पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ऑलरेडी हमारा लक्ष्य बैच चल रहा है, जो अभी आपको लॉन्च ऑफर में अगर देखा जाए तो मात्र चार सौ निन्यानवे रुपए में अवेलेबल है। तो इस बैच को जरूर ले लीजिए, बिल्कुल भी देरी मत करिए, आपको बहुत ज्यादा फायदा होने वाला है। अब हम यहाँ पे बात करेंगे आज के अपने रिवीजन सेट नंबर थर्टी की। तो रिवीजन सेट नंबर थर्टी है आज आप सभी का। सभी को गुड आफ्टरनून और जय हिंद, राधे राधे जी। Renu Yadav ji, Ayush Mohit, mister king official, Malinga, Avnish Patel boy, K K Roy ji, tiger, Atmaraj, Sohan, Sapna Singh, Aman Singh and Avnish Yadav and Zulfi ji, Mantu Kumar, mister king official and चलिए अभिनंदन जी, गुड़िया सिंह जी, सभी का स्वागत है, सभी का वेलकम है। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं आज के अपना अपनी क्लास यहाँ पर। और सबसे पहले हम बात किसकी करेंगे, सबसे पहले आज हम बात करेंगे अपने होमवर्क की, जहां से मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, काफी इजी था लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट था। मैंने क्वेश्चन आपसे पूछा था कि गायत्री मंत्र का जो उल्लेख है वो किस वेद में किया गया है, ठीक है। तो यहाँ से आपका प्रश्न था, तो इसका राइट आंसर क्या था, गायत्री मंत्र जो है इसका उल्लेख ऋग्वेद में किया गया है। किस वेद में किया गया है गायत्री मंत्र का उल्लेख जो है वो ऋग्वेद में किया गया। ये गायत्री मंत्र किसको समर्पित है, सूर्य देवता की पुत्री को समर्पित है, गायत्री जी को, ठीक है, इस वजह से। और ऋग्वेद में समावेश ही किसका है, मंत्रों का ही समावेश है। यजुर्वेद किससे संबंधित है, यजुर्वेद का संबंध यज्ञों के अनुष्ठान से है कि किस प्रकार के लिए कौन सा यज्ञ करना चाहिए और उसका पूरा अनुष्ठान क्या होगा। सामवेद का संबंध शास्त्रीय संगीत से है, किससे है, संगीत से है, ठीक है। और अथर्ववेद का संबंध किससे है, तंत्र मंत्र विद्या से है, किससे, तंत्र मंत्र विद्या से है। तो इन चारों से ही अगर आपसे क्वेश्चन पूछे तो इसका आंसर आप फटाफट से दे दीजिएगा। तो चलिए अब शुरू करते हैं आज का अपना पहला क्वेश्चन। बाकी सारे बच्चों से यहाँ पे बात होती रहेगी। तो जरा बताइएगा, जो वर्साई की संधि हुई उन्नीस सौ अठारह में, इसमें पोलैंड, वर्साई कहाँ पर है आपके, पोलैंड में। तो पोलैंड में ये जब संधि हुई कि भैया जो प्रथम विश्व युद्ध उन्नीस सौ चौदह से चला आ रहा है अब इसको समाप्त करना है, तो इस संधि से सबसे ज्यादा हानि किस देश को उठानी पड़ी थी? ए आंसर आ रहा है, बिल्कुल सही आंसर है जर्मनी। और जर्मनी का ही शासक कौन था, हिटलर। और हिटलर इसीलिए फिर जाकर बहुत ज्यादा हिटलर गिरी या कहा जाए हिटलर के फॉर्म में जो वो दिखा, वहां पर कौन सा वाद चल रहा था, वहां पे ना, नाजीवाद चल रहा था। नाजीवाद यानी कि अगर तुम जर्मनी के हो, जर्मन जाति के हो, तभी तुम यहाँ पे रह सकते हो, कोई बाहरी यहाँ पर नहीं रहेगा। और उसका कारण यही था कि प्रथम विश्व युद्ध में झुकाया सबसे ज्यादा किसको गया था, जर्मनी को हार माननी पड़ी थी, जर्मनी को माफी मांगनी पड़ी थी, जर्मनी को वापस अपना युद्ध लेना पड़ा था। और इसी का बदला जाके जर्मनी जो है वो 1900 अगर उन्नीस सौ उनतालीस के दौरान देखें तो द्वितीय विश्व युद्ध में इसका बदला पूरा करता है और वहां पर जाकर वो इस चीज को बार बार कहता है कि जर्मनी के साथ अन्याय हुआ है और जर्मनी जो है वो खुलकर लड़ेगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पे, महादेई वन्य जीव अभ्यारण्य, कौन सा महादेई वन्य जीव अभ्यारण्य आपके किस राज्य में स्थित है? उड़ीसा, बिहार, सिक्किम, गोवा। क्या होगा राइट आंसर? बच्चों, सारे बच्चों से रिक्वेस्ट है कि फटाफट से लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए, जिससे क्लास आपकी स्मूथली चलती रहेगी। ठीक है, तो जरा बताइएगा महादेवी महादेई वन्य जीव अभ्यारण्य आपका किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर होगा आपके गोवा राज्य में स्थित है। ठीक है, और बिहार में इकलौता एक कौन सा है आपका? बिहार में इकलौता है आपका वाल्मीकि वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान। वन्य जीव अभ्यारण्य तो और भी हैं, लेकिन राष्ट्रीय उद्यान सिर्फ एक ही है, वाल्मीकि, पश्चिमी चंपारण में। अगला प्रश्न देखिएगा, विश्व का सबसे बड़ा द्वीपीय देश कौन सा है? सबसे बड़ा द्वीपीय यानी कि आइलैंड कंट्री की अगर हम बात करें तो सबसे बड़ी आइलैंड कंट्री कौन सी है, यानी कि सबसे बड़ा द्वीपीय देश कौन सा है? Bahamas, Madagascar, Indonesia, Australia. जी हरिकिशोर सिंह जी, साधना जी, सपना सिंह जी, चलिए बताइएगा। सम्राट जी, रुंजन कुमार। राइट आंसर क्या होगा? इंडोनेशिया। इंडोनेशिया अगर देखा जाए तो कुल मिला के लगभग सत्रह हजार आइलैंड से बना हुआ है। कितने आइलैंड से? सत्रह हजार आइलैंड। तो अगर आइलैंड्स की श्रेणी में देखा जाए कि सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है, द्वीप देश कौन सा है, तो आंसर होगा आपका इंडोनेशिया। इंडोनेशिया की कैपिटल क्या है? जकार्ता। लेकिन जकार्ता अभी डूब रहा था, उसके आसपास का जो समुद्र तल था वो बहुत ज्यादा ऊंचाई पे हो रहा था, जिससे वो डूब रहा था। इसकी वजह से नई राजधानी क्या बन गई है? बोर्नियो आइलैंड। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला एक्सप्रेसवे था? भारत का पहला एक्सप्रेसवे कहां पर बनाया गया था? पहला एक्सप्रेसवे कहां बनाया गया? जी आज कमेंट नहीं करेंगे मैम, कौन नहीं कमेंट करेगा भाई, जरूर करिए। होमवर्क का क्वेश्चन भी आपको मिलेगा तो करना ही होगा, ठीक है, आपकी थोड़ी सी कहा जाए जिम्मेदारी बनती है। यहाँ पे देखिएगा राइट आंसर क्या होगा? मुंबई पुणे एक्सप्रेसवे। ये भारत का पहला एक्सप्रेसवे था जिसका निर्माण किया गया था। एक्सप्रेसवे का मतलब आप समझते हैं बिना रुकावट, यानी वो रुकेगा नहीं, जिसको उतरना है उतर लो, कहीं से कट what नहीं बना होगा कि कि बीच में आके आप बीच में घुस गए, कोई कट बीच में नहीं मिलेगा कि आप यू टर्न ले सके। अगर आप एक बार हाईवे पे चढ़ गए तो चढ़ गए फिर, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पर, भारत के उपराष्ट्रपति के, के लिए अगर आपको चुना जाना है, यानी कि अगर आप वाइस प्रेसिडेंट बनना चाह रहे हैं तो वाइस प्रेसिडेंट बनने के लिए जो उम्मीदवारी होती है उसके लिए मिनिमम एज कितनी रिक्वायर्ड होती है, यानी आपकी न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए उपराष्ट्रपति बनने के लिए। और अभी इस समय हमारे देश में उपराष्ट्रपति कौन है? जग, जगदीप धनखड़। कौन है? जगदीप धनखड़ जी। और इस समय बहुत ज्यादा चर्चा में भी चल रहे हैं क्योंकि अठहत्तर सांसदों को बर्खास्त किया गया है इसलिए इसका काफी विरोध भी हो रहा है, बहुत ज्यादा प्रदर्शन भी चल रहा है। ठीक है, तो जरा बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। इसके लिए भी 35 वर्ष ही आयु चाहिए होती है, यानी कि जितनी आयु राष्ट्रपति बनने के लिए मिनिमम रिक्वायर्ड है उतनी ही उपराष्ट्रपति बनने के लिए भी रिक्वायर्ड है, यानी दोनों में ही सेम एज ही आपकी चाहिए होती है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पर, अंतरराष्ट्रीय प्रवासन संगठन यानी कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर माइग्रेशन यानी कि आईओएम, जो दुनिया भर में कौन कहाँ स्थानांतरित हो रहा है, उसका मूल क्या है, उसका ओरिजिन क्या है, कितने मूल के लोग कहाँ स्थानांतरित हो रहे हैं, उसके पीछे का रीजन क्या है, कितने प्रतिशत में हो रहे हैं, इसका ट्रेंड क्या है, ये सारा विश्लेषण करती है, ये सारा एनालिसिस करती है। तो इसका मुख्यालय कहाँ पर है? जिनेवा में, बिल्कुल सही है। और जिनेवा आपके कहाँ पर स्थित है? जिनेवा आपके स्विट्जरलैंड में स्थित है। कहां पर? स्विट्जरलैंड में इसकी स्थिति है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा, मैकिन्स, मैकिन्से हेल्थ इंस्टीट्यूट, कौन सा इंस्टीट्यूट? मैकिन्से हेल्थ इंस्टीट्यूट। इन्होंने अभी एक सर्वेक्षण किया था, एक सर्वे किया था और उस सर्वे को पब्लिश किया था, जिसमें यह बताया जाता है कि कौन सा देश एम्प्लॉइज के लिए यानी कि कर्मचारी कल्याण में आगे है, यानी अपने एम्प्लॉइज के लिए अच्छा काम करती है, अपने एम्प्लॉइज का बहुत ज्यादा ध्यान रखती है, उनके लिए पॉलिसीज अच्छी अच्छी लेकर आते हैं। तो इसमें भारत का क्या स्थान रहा है? इस आपके कौन सा इंस्टीट्यूट है? मैकिन्से हेल्थ इंस्टीट्यूट। तो जरा बताइएगा, कल्याणकारी में भारत का दूसरा स्थान आया है। भारत जो है वो कर्मचारियों के कल्याण करने में दूसरे नंबर पर है। ठीक है, वैसे होना भी चाहिए क्योंकि हम सभी जानते हैं कि सरकारी नौकरी के लिए क्यों आदमी मर रहा है, या कहा जाए सरकारी सरकारी नौकरी के लिए ज्यादातर अगर आप प्रतिशत देखेंगे, सभी को नहीं कह रहे हैं, लेकिन ज्यादातर लोग सिर्फ आराम के लिए जाना चाहते हैं कि बढ़िया छुट्टी मिलेगी, टाइमली काम करना है, टाइमली मतलब इतने बजे दस बजे पहुंचना है, छह बजे ऑफिस छोड़ देना है, कोई जबरदस्ती नहीं है, कोई प्रेशर नहीं है। लेकिन अब ऐसा शायद कम होता है। ठीक है, अब बताइएगा हिंद महासागर में सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? अब यहाँ पे देखिएगा हिंद महासागर कहाँ पर है? भारत के अगर नीचे से अगर हम सीमा देखें तो ये पूरा पोर्शन क्या कहलाता है? हिंद महासागर। तो इस हिंद महासागर में स्थित सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? हिंद महासागर में स्थित सबसे बड़ा द्वीप है आपका मेडागास्कर। और मेडागास्कर कहाँ पे आपको मिलेगा? अफ्रीका में। आप देखेंगे तो साउथ अफ्रीका जहां खत्म होता है इसी के पास में ही स्थित है आपका कौन सा? मेडागास्कर। कौन सा? मेडागास्कर। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा क्या है, किस प्रकार के शहरी क्षेत्रों का नगरीय प्रशासन करने के लिए नगर पालिकाओं द्वारा किया जाता है? यानी कि कहाँ का शासन जो है वो नगर पालिकाएं करती हैं, यानी कि म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का संबंध किस क्षेत्र के प्रशासन से होता है? बड़े शहरों के लिए, कस्बे और छोटे शहरों के लिए, अधिसूचित क्षेत्र के लिए या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो नगर पालिका कहाँ पे काम करती है? कस्बे और छोटे शहर, यानी कि टाउन्स एंड स्मॉलर सिटीज। तो जो छोटे छोटे कस्बे होते हैं या छोटे शहर होते हैं वहां पे नगर पालिका का शासन चलाया जाता है। यानी राइट आंसर क्या होगा आपका? बी। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? अब यहाँ पे देखिएगा, इस साइड क्या दिए हुए हैं आपके? बीच। क्या दिए हुए हैं? बीच, यानी समुद्र तट पर बने हुए बीच जहां पे लोग जाते हैं, अपना एंजॉय करते हैं, या कहा जाए कि पूरी तरीके से लोगों के बैठने उठने घूमने फिरने पर्यटन के लिए स्थान होता है। और यहाँ पर क्या दिए हुए हैं? इनसे संबंधित राज्य। तो आपको बताना है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। ठीक है, बी भी आंसर आ रहा है बच्चों का, अंकिता राय जी, सम्राट सिंह, सोनी जी, लड्डू, पंकज एंड रंजू कुमारी, शोएब आलम, रंजन ठाकुर साहब, सपना सिंह, अलका कुमारी। चलिए देखिएगा, राइट आंसर होगा मरारी बीच, क्योंकि मरारी बीच जो है वो गोवा में नहीं स्थित है, बल्कि मरारी बीच कहाँ पर स्थित है आपके? केरल में। कहाँ पर स्थित है? केरल में। तो यहाँ पर गलत कौन सा मैच कराया गया था? डी। बाकी रामकृष्ण मिशन बीच आपके आंध्र प्रदेश में है। चांदीपुर से हम लोग जानते हैं, चांदीपुर हमारा एक तरीके से प्रक्षेपण स्थान भी है। चांदीपुर से हम लोग उड़ीसा में आप देख रहे होंगे कई सारी मिसाइलों का प्रक्षेपण किया जाता है, वहां पे परीक्षण होता है, टेस्टिंग होती है। एंड गोल्डन बीच कहाँ पर है आपके? तमिलनाडु में। ठीक है, यहाँ पे गलत कौन सा था आपका? जी मरी, कौन सा? मरीन तमिलनाडु में। अच्छा जी, अब देखिएगा यहाँ पर राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? यानी कि जो अनुसूचित जनजाति का है, अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति नहीं, यानी कि हम किसकी बात कर रहे हैं यहाँ पर कि शेड्यूल्ड ट्राइब्स की, यानी एसटी। तो एसटी से संबंधित जो आयोग है इसका जो अध्यक्ष बनाया जाता है, यानी जो चेयरमैन बनाया जाता है, उसकी नियुक्ति कौन करता है? यानी कि जो एसटीज के लिए जो हमारे देश में कमीशन है, जैसे बैकवर्ड क्लासेस के लिए कमीशन है या फिर शेड्यूल कास्ट के लिए है, उसी तरीके से शेड्यूल ट्राइब्स के लिए भी है। तो इनके अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति साहब करते हैं। बिल्कुल सही उत्तर है, रा, राष्ट्रपति द्वारा इनकी नियुक्ति की जाती है। अगला प्रश्न देखिएगा, जखम या जाखम, ये दोनों ही नाम से इसको बुलाया जाता है। कहीं कहीं आप देखेंगे इसे जखम बांध भी बुलाया जाता है और कहीं लिखा हुआ भी आपको मिलेगा। तो जखम बांध या जाखम बांध किस राज्य में स्थित है, जरा बताइएगा सभी बच्चे। और अगर लाइक नहीं किया है तो लाइक बटन जरा जोरदार हिट कर दीजिएगा, और अगर कर दिया है तो मत करिएगा, ठीक है जी। जितेंद्र कुमार जी ए, कामदेव वर्मा जी, संदीप, रंजू, काजल, अंकिता, जुल्फी, प्रतिभा, सम्राट, उपेंद्र कांत जी। राइट आंसर होगा राजस्थान। क्या होगा राइट आंसर? सी।
राजस्थान की प्रतापगढ़ डिस्ट्रिक्ट में है, प्रतापगढ़ जिले में स्थित है आपका कौन सा बांध? जाखम बांध, ठीक है, प्रतापगढ़ जिले में। अब यहाँ पे देखिएगा, ये काफी छोटा बांध है, बहुत बड़ा बांध ये नहीं है। और यहाँ पर एक चीज आपको और बता दें, जो कल बच्चों ने कमेंट करके आंसर बताया था होमवर्क का, सभी का आंसर सही था, ऋग्वेद बिल्कुल सही था। और जिन बच्चों की जो बधाइयां हैं जन्मदिवस की, वो जो बाद में मिली, उन सभी बच्चों का बहुत बहुत धन्यवाद कल के जन्मदिवस के लिए। लेकिन आप लोगों को इन्फॉर्म करना है कि उसी जन्मदिवस पर एक छोटा सा कहा जाए यहाँ पे एक एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया था केक कटिंग का, तो उसकी वीडियो जारी हो चुकी है, तो आप हमारे एमडी व्लॉग्स चैनल पर जाके उस वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। उस वीडियो को आप देख लीजिएगा, md classes व्लॉग्स पर आ चुकी है, शॉर्ट के फॉर्म में है, एक मिनट से भी कम की है। अब देखिएगा, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों का अधिकतम कार्यकाल कितना होता है? यानी जो ह्यूमन राइट कमीशन है हमारा, यानी कि मानवाधिकार आयोग जो कि मानवों के अधिकारों की बात करता है, इनके जो अध्यक्ष होते हैं या फिर इनके जो सदस्य होते हैं, इनका कार्यकाल कितने वर्ष के लिए होता है? जरा कमेंट करके सारे बच्चे बताएंगे, हम सबका कमेंट देखेंगे जरूर। पांच आंसर आ रहा है, सी आंसर आ रहा है, सी ज्यादातर बच्चों का ही आंसर आ रहा है। अरुण कुमार मिश्रा जी, जुल्फी जी फाइव ईयर एंड माँ का uh, जी and five C right answer क्या होगा यहाँ पे? थ्री इयर्स। कितने साल के लिए बनाया जाता है? मानवाधिकार के आयोग के अध्यक्ष का और सदस्यों का दोनों का कार्यकाल तीन वर्ष के लिए होता है और मैक्सिमम एज होती है सेवेंटी इयर्स, यानी कि अगर सत्तर वर्ष इनकी आयु पूरी हो गई है तब तो ये मान लीजिए छह महीना भी अगर पूरा हुआ होगा तो भी ये रिटायर हो जाएंगे। तो चाहे सत्तर साल पूरा हो जाए और चाहे तीन साल पूरा हो जाए, इन दोनों में ही क्या होता है, इन दोनों में ही आपका रिटायरमेंट की एज होती है, यानी कि इनको रिटायर होना पड़ता है। और चाहे वो अध्यक्ष साहब हो या फिर चाहे वो सदस्य साहब हो, दोनों के ही केस में यही बात रहेगी। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सी नदी चंबल नदी में नहीं मिलती है? अब जरा ध्यान दीजिएगा, कौन सी नदी ऐसी है जो कि चंबल नदी में आपकी नहीं मिलती है? जरा बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। काली सिंध नदी, पर्वती नदी, बेतवा नदी या फिर शिप्रा नदी। शिप्रा लिखा हुआ है, इसको क्या बोलते हैं? शिप्रा नदी। तो बताइएगा कौन सी नदी ऐसी है जो कि चंबल नदी में नहीं मिलती, यानी कि उसकी ट्रिब्यूटरी या उसकी सहायक नदी के रूप में काम नहीं करती। तो राइट आंसर क्या होगा? बेतवा नदी। कौन सी? बेतवा नदी, क्योंकि बेतवा नदी जो है वो डायरेक्ट यमुना की सहायक नदी है। किसकी? यमुना की सहायक नदी है, ठीक है। राइट आंसर क्या होगा आपका? बेतवा। और केन और बेतवा लिंक प्रोजेक्ट कहाँ पे चलाया जा रहा है? अभी पिछले साल की ही बात है, केन और बेतवा लिंक के लिए एक सरकार ने अलग से अलग से प्रोजेक्ट और अलग से फंड रिलीज किया था यूपी गवर्नमेंट ने, ठीक है। यूपी गवर्नमेंट ललितपुर डिस्ट्रिक्ट के पास में ये प्रोजेक्ट आपका चल रहा है, जिससे फायदा दो राज्यों को होगा। कौन से दो राज्यों को? यूपी और एमपी, यानी मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश। अगला प्रश्न देखिएगा, राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण यानी कि एनजीटी, एनजीटी का जो अध्यक्ष होते हैं वो पहले अध्यक्ष हमारे देश में कौन बने थे एनजीटी के? और आपको बता दें पहली बार इसके अध्यक्ष 2010 में बने थे। कौन 2010 में बने थे और कौन बने थे एनजीटी के पहले अध्यक्ष? दीपक मिश्रा, लोकेश्वर सिंह पंत, रंजन गोगोई, टी एस ठाकुर। जी दीपक क्या, दीपक क्या, यानी कि क्वेश्चन पूछने का स्टाइल देखिए कि मैम मैं आंसर भी दे रहा हूँ और क्वेश्चन भी पूछ रहा हूँ, दोनों चीज सेम। दीपक क्या, चलिए बी होगा राइट आंसर यहाँ पे, बिल्कुल सही है। लोकेश्वर सिंह पंत थे एनजीटी के पहले अध्यक्ष। एनजीटी का काम क्या होता है मैंने आपको बताया है। एनजीटी के जो प्रमुख होते हैं वो सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज होते हैं, है ना, रिटायर्ड जज होते हैं। और इन और इनके साथ इनके इनके दो और मेंबर रहते हैं साथ में, मेन मेंबर, वो लोग कहाँ से संबंधित होते हैं? पर्यावरण के एक्सपर्ट होते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न <laughs> देखिएगा, बड़ी हंसी आ रही है बच्चों को, ठीक है। तो जो वीडियो कल का है वो भी थोड़ा मजेदार है, हंसी वाला है, तो कल आप देख सकते हैं कहाँ पे, md classes व्लॉग्स पे जाके आप वो शॉर्ट देख सकते हैं बर्थडे वाली। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में विलीन हो जाती है? अब इसमें से बताइएगा अरब सागर में कौन सी नदी विलीन होती है, यानी अरब सागर में जाके गिरती है? पेरियार नदी, शरावती नदी, सावित्री नदी या फिर पेन्नार नदी? कौन सी नदी ऐसी है जो अरब सागर में विलीन हो जाती है? जी जो सभी बच्चे बताएंगे, mister JK and Vivek Bharti ji, mister Bholu Alam, Gautam Kumar, Ranju Kumari, Alok Prajapati ji, Ranjan ji, Simran Singh ji, D. अब देखिएगा यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? वन टू और थ्री। क्या होगा राइट आंसर? वन टू और थ्री, यानी राइट आंसर क्या है? बी। क्यों? क्योंकि पेन्नार नदी की अगर बात करें तो पेन्नार नदी कहाँ गिरती है आपकी? बंगाल की खाड़ी में। कहाँ पे? बंगाल की खाड़ी। और पेरियार केरल की नदी है, शरावती कर्नाटक की है, ठीक है। तो ये सारी कहाँ गिरती हैं आपकी? अरब सागर में। अगला प्रश्न देखिएगा, अगला प्रश्न क्या है आपका? भारत सरकार अधिनियम 1935 जो आया था, क्योंकि हमारे देश का जो संविधान है वो हमारे देश का संविधान जो है अधिकतम कहाँ का पोर्शन लिया गया है, सबसे ज्यादा जो पोर्शन है वो 1935 के एक्ट से ही उठा के बनाया गया है, ठीक है। 1935 का ही एक्ट जो है वो उसका आधार रहा था, क्योंकि साइमन कमीशन की बात हो चुकी थी, सारी बातें हो चुकी थी, इस वजह से। तो जरा बताइएगा कि 1935 में निम्नलिखित में से किस रिपोर्ट पर यह आधारित था? साइमन कमीशन, लॉर्ड कर्जन आयोग, या फिर दिमित्रोव थीसिस, या फिर आपकी लॉर्ड क्लाइव की रिपोर्ट। किस रिपोर्ट पर 1935 का एक्ट बनाया गया था? साइमन कमीशन पर। साइमन कमीशन की रिपोर्ट आई थी। साइमन कमीशन में कितने सदस्य थे? सात सदस्य थे। ये हमारे देश में कब आया था? 1928 में, ठीक है।
1928 में आया था। किस लिए आया था? संविधान के निर्माण से संबंधित था। अगला प्रश्न बताइएगा, निम्नलिखित में से कौन सी झील भारत के पश्चिमी तट पर स्थित है? पश्चिमी तट का मतलब ये वाले तट की बात हो रही है, तो पश्चिमी तट पर स्थित झील कौन सी है और ये कौन सा तट है हमारा? पूर्वी तट। तो जरा बताइएगा राइट आंसर क्या होगा? कोलेरू, अष्टमुडी, चिल्का या फिर पुलकट झील? कौन सी झील ऐसी है जो कि भारत के पश्चिमी तट पर स्थित है, ना कि पूर्वी तट पर? जी keep answering, A B C सारे आंसर आ जा रहे हैं। यहाँ पे राइट आंसर होगा आपका अष्टमुडी, क्योंकि अष्टमुडी कहाँ पर है आपके? केरल में। कहाँ पर है? केरल में। तो ये तट आप, ये झील कहाँ पर है आपके? अष्टमुडी, केरल, पश्चिमी तट। और कोलेरू की बात करें तो केलोरी, कोलेरू किस राज्य में स्थित है? आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश में स्थित है तो पूर्वी तट पर है। चिल्का लैगून झील है, कहाँ पर है? उड़ीसा में। तो ये भी आपके पूर्वी तट पर ही है, चिल्का भी और कोलेरू भी। रही बात पुलिकट की, तो पुलिकट हमारे आंध्र प्रदेश और हमारे आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु दोनों में ही है, तो ये भी आपके पूर्वी तट पर ही है। तो पश्चिमी तट पर केवल कौन सी है आपकी? अष्टमुडी। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा जी। चलिए, अगर क्लास अच्छी लग रही है, मजा आ रहा है, तो सभी बच्चे जरा जोरदार एक बार थम्स अप कर दीजिएगा, सभी बच्चे, बिहार पुलिस कांस्टेबल वाले बच्चे। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा, संविधान की दसवीं अनुसूची संविधान के किस संशोधन द्वारा जोड़ी गई थी? चौबीसवें, बावनवें, इकसठवें, पचासीवें, कौन से संशोधन द्वारा ये आपकी दसवीं अनुसूची जोड़ी गई? जी, बावनवें संशोधन द्वारा उन्नीस सौ पचासी, बिल्कुल सही उत्तर है बी। और ये संशोधन कब किया गया था? उन्नीस सौ पचासी में। और ये किससे संबंधित था? एंटी डिफेक्शन लॉ, यानी कि दल बदल विरोधी कानून के रूप में था। किसके रूप में? दल बदल विरोधी कानून। हम सभी जानते हैं कि ये जो सांसदों, विधायकों की जो खरीद फरोख्त होती है, उसका सबसे बड़ा कारण होता है कि भैया उस पार्टी में हम चले जाएं जिस पार्टी में हमारा क्या हो जाए, जिस पार्टी में हमें कोई ना कोई मंत्री पद मिल जाए, मंत्री पद मिल जाए बस, बाकी तो सब देख लिया जाएगा। और मंत्री पद की लालच में करोड़ों रुपए में बिक जाते हैं, इधर कभी इस पार्टी कभी उस पार्टी, है ना। तो इस पर रोक लगाने के लिए उन्नीस सौ पचासी में बावनवां संशोधन किया गया, जिसमें दसवीं अनुसूची में दल बदल विरोधी कानून को शामिल किया गया। यानी थोड़े से जो नियम कानून थे उनमें स्ट्रिक्टनेस लाई गई, उनमें कड़ाई की गई कि आपकी सांसदी बर्खास्त हो जाएगी, आपकी विधायकी बर्खास्त हो जाएगी, आपके ऊपर बैन लग जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा, भारत के सर्वोच्च न्यायालय की की मूल की शक्ति क्या थी? मूल शक्ति क्या थी? यानी कि अगर आज हम देखें तो आज हमारे यहाँ सुप्रीम कोर्ट की टोटल टोटल कितने जजेस होते हैं? तैंतीस। टोटल जजेस की संख्या कितनी होती है? तैंतीस। लेकिन जब ये मूल रूप से बने थे तो मूल रूप से जब बने तो मूल रूप में कितने लोगों की बेंच बनाई गई थी या कितने सदस्य होते थे सुप्रीम कोर्ट में, और वो भी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को मिलाकर, सीजेआई साहब को मिलाकर कितने लोगों की होती थी? जी, सीजेआई साहब को मिलाकर यहाँ पर क्वेश्चन है आपका, ठीक है। और यहाँ पर अगर एक जोड़ दे तो कितना हो जाएगा? चौंतीस। टोटल कितने हैं? चौंतीस, सीजेआई साहब को मिलाकर, ठीक है। अब देखिएगा राइट आंसर क्या होगा? आठ। कितना होगा? आठ, ठीक है। जब जब पहली बार सुप्रीम कोर्ट में ये बनाया गया तो आठ। अगला प्रश्न देखिएगा, सर्वोच्च न्यायालय की अवमानना के लिए किसी व्यक्ति को कौन दंडित कर सकता है? अब देखिएगा ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कैसे है? सर्वोच्च, अगर आपने कोई भी उल्लंघन किया है किसका? उच्चतम न्यायालय का, तो उच्चतम न्यायालय का उल्लंघन करने पर इसे दंडित कौन करेगा, यानी कि इसमें दंड का प्रावधान कौन कर सकता है? शंकर जी का आंसर आ रहा है राष्ट्रपति होगा मैम, एंड प्रेसिडेंट होगा मैम, बी होगा आंसर, डी होगा आंसर, राइट आंसर होगा सुप्रीम कोर्ट खुद। अब भैया न्याय की जहां बात होगी वहां न्याय की बात में राष्ट्रपति जी न्याय नहीं कर सकते, न्याय के लिए तो सुप्रीम कोर्ट ही जाएगा। तो ये ट्रिकी क्वेश्चन था आपका, इसलिए मैंने करवाया है कि अगर मामला सुप्रीम कोर्ट के ही उल्लंघन का है तो भी सुप्रीम कोर्ट ही कराएगा, कोई और इस मामले को सुलझाने के लिए किसी के पास अधिकार नहीं है, सुप्रीम कोर्ट खुद निपटेगा। क्योंकि अंतिम व्याख्याता कौन होता है? अंतिम व्याख्याता सुप्रीम कोर्ट है ना, तो सुप्रीम कोर्ट ही बता सकता है ना कि आपने कौन सी गलती की है कौन सी नहीं की है, दूसरा कोई क्या बताएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा, मुस्लिम लीग की स्थापना, मुस्लिम लीग की स्थापना हुई कब थी? 1906 में। उस समय भारत में वायसराय कौन था, यानी कि किस वायसराय के काल में जो है वो आ, मुस्लिम लीग की स्थापना की गई थी? मुस्लिम लीग की स्थापना की कहाँ गई थी? बांग्लादेश के ढाका में। कहाँ पे और किसकी किसकी अगुवाई में की गई थी? आगा खां साहब की अगुवाई में। वायसराय कौन था जरा बताइएगा जी। A B D C, Chintu ji, Alok Prajapati, Pinki Kumari ji, Ranju Kumari ji, केले का छिलका ये कैसा नाम है भैया? RDS, dark mix, K K, Rajkumar, Ankesh Kumar ji and Ranjan, Laddu Kumar. चलिए देखिएगा यहाँ पे राइट आंसर होगा लॉर्ड मिंटो द्वितीय, ठीक है। तो मिंटो द्वितीय, क्योंकि करजन का तो निपटारा हो गया था, करजन ने जैसे ही बंगाल का विभाजन किया उस विभाजन के बाद ये हट गए, तो जैसे ही मुस्लिम लीग बनी 1906 में तो कौन से सुधार के तहत बनी थी? मॉन्टे मिर्लो, है ना। अब देखिएगा अगला प्रश्न क्या है यहाँ पर, यहाँ पर अठारह में अठारह में जो आईएनसी, आईएनसी नहीं है यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस, किसकी बात हो रही है? इंडियन नेशनल कांग्रेस नहीं, इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस की बात हो रही है। तो अठारह में इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस की स्थापना कहाँ की गई थी, किसके द्वारा? सुरेंद्र नाथ बनर्जी द्वारा। तो राइट आंसर क्या होगा? कलकत्ता में। कहाँ पे? कलकत्ता में। और आईएनसी की स्थापना कब हुई थी? अठारह में। कहाँ पे? अठारह में, ठीक है। और किसने की थी? एओ ह्यूम ने। किसने? एओ ह्यूम। अगला प्रश्न देखिएगा, हंटर आयोग। अब इसके संबंध में, हंटर आयोग के संबंध में दो कथन दिए हुए हैं। दो कथन देखिए कौन कौन से हैं। हंटर आयोग की जो स्थापना है वो लॉर्ड रिपन द्वारा की गई थी, यानी लॉर्ड रिपन द्वारा हंटर आयोग नियुक्त किया गया था। नंबर टू, हंटर आयोग जो है वो प्राथमिक शिक्षा की निगरानी शक्ति को जिला और नगर निगम बोर्ड को हस्तांतरित करने की सिफारिश की गई। यानी हंटर आयोग किस लिए बनाया गया था कि भैया प्राथमिक शिक्षा को जिला और नगर निगम बोर्डों तक पहुंचाया जाए। तो ये बात, इनमें से कौन सी बात सही है? बोथ, यानी दोनों ही बातें सही हैं। तो राइट आंसर क्या होगा? सी, यानी ये कथन भी सही है और ये कथन भी सही है। इस नियुक्त किसने किया? लॉर्ड रिपन। और प्राथमिक शिक्षा के प्रसार के लिए किया, ये बात भी सही है, यानी दोनों ही बातें यहाँ पर आपकी करेक्ट हो गई। अगला प्रश्न देखिएगा, अगला प्रश्न क्या है? यायात्सो, क्या नाम है? यायात्सो, ये किस केंद्र शासित या फिर राज्य का में स्थित जैव विविधता स्थल है? यानी कि यहाँ पे क्या पाई जाती है? यहाँ पे पाई जाती है बायोडायवर्सिटी, यायात्सो। तो यायात्सो जो है वो कौन से केंद्र शासित प्रदेश या राज्य में है, जैव विविधता का स्थल है? जी गौतम कुमार जी, अमन सिंह, कामदेव, गौतम, चिंकू शर्मा एंड रविंद्र कुमार जी, एस के एस पी, आर्यन, अभिनंदन, बीरेंद्र जी। चलिए यहाँ पे देखिएगा राइट आंसर क्या होगा आपके? लद्दाख में स्थित है। कहाँ पे? लद्दाख में। ये किस चीज के लिए है? बायोडायवर्सिटी, यानी कि यहाँ पे बहुत तरीके की पौधों और जीवों की किस्म पाई जाती है, यानी कि इनकी अनेक प्रकार की प्रजातियां यहाँ पर होती हैं। अगला प्रश्न देखिएगा, जुआरी ब्रिज। जुआरी ब्रिज जो है ये भारत का दूसरा सबसे बड़ा केबल पुल है, दूसरा सबसे बड़ा केबल पुल है। ये किस राज्य में या फिर किस केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? अरुणाचल प्रदेश, गोवा, पंजाब, जम्मू कश्मीर। हम पहले के बारे में भी जिक्र करेंगे कि भैया अगर ये दूसरा है, अब इसका नाम ही है जुआरी ब्रिज, तो दूसरा ये तो दूसरे नंबर का है, तो पहले नंबर पे कौन है इसके बारे में भी जानेंगे, ठीक है जी। डी आंसर आ रहा है जम्मू कश्मीर। हम बात कर रहे हैं अभी दूसरे की, तो राइट आंसर क्या होगा ये?
कहाँ पर स्थित? गोवा में। कहाँ स्थित है? गोवा में। जुआरी ब्रिज कहाँ पर है आपके? गोवा में। और पहला कहाँ पर है? पहला है आपके जम्मू कश्मीर में। और जम्मू कश्मीर में किस नाम से है ये? अंजी खाद ब्रिज, अंजी खाद ब्रिज। और अगर आप लोगों को याद होगा तो 2020 में इसका शिलान्यास किया गया था। किसके द्वारा? राजनाथ सिंह जी द्वारा। राजनाथ सिंह अभी हमारे देश के क्या हैं? हमारे देश के रक्षा मंत्री हैं। तो पहला था जम्मू कश्मीर में बनाया गया अंजी खाद ब्रिज, और दूसरा कौन सा है? गोवा में स्थित आपका जुआरी ब्रिज। ठीक है, केबल ब्रिज का मतलब क्या होता है भैया? ये ब्रिज कोई वैसे नहीं बनाया गया है, ये केबल से लटका हुआ ब्रिज है, ऐसे लोहे के तारों से लटका हुआ ब्रिज होता है। ठीक है, अगला प्रश्न बताइएगा, मोए मोए, ये मोए मोए क्या है भाई? अगला प्रश्न क्या है? मैत्री एक्सप्रेसवे और बंधन एक्सप्रेसवे, ये दो ट्रेनें हैं। ये क्या है? ये दो ट्रेनें हैं। कौन कौन सी एक्सप्रेसवे आपकी आ, की मैत्री एक्सप्रेसवे और बंधन एक्सप्रेसवे, ये ट्रेनें जो है वो भारत को किस देश से जोड़ने का काम करती हैं? जरा बताइएगा, राइट आंसर क्या होगा? ये ट्रेनें जो हैं ये कौन से दो राज्यों को जोड़ने का काम करती हैं? जी, कीप आंसरिंग, मैत्री एक्सप्रेसवे और बंधन एक्सप्रेसवे। निशु कुमारी जी, सपना सिंह जी, एंड उपेंद्र कांत, ऋतुराज सिंह जी, कहाँ थे ऋतुराज आप? And Ajit Kumar, Jyoti Sinha ji, Bangladesh, well done Jyoti. अब देखिएगा यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? बांग्लादेश। तो बांग्लादेश से हमारे यहाँ ये जो एक्सप्रेस ट्रेनें हैं ये बांग्लादेश से जुड़ने का काम करती हैं। और वैसे भी मैं आपको एक हिंट दे दूं, जहां कहीं पे भी मैत्री एक्सरसाइज या मैत्री योजना ये कहीं पे भी नाम आए तो मैत्री नाम पढ़ते ही आपको कुछ नहीं सोचना है, आपको तुरंत आंसर बांग्लादेश देना है, क्योंकि बांग्लादेश से संबंधित हमारे बहुत सारे प्रोजेक्ट इसी नाम से हैं। ठीक है, मैत्री के ही नाम से। अगला प्रश्न देखिएगा, किस रेल मंत्री ने लगातार छह बार रेल बजट पेश किया हुआ है? यानी लगातार छह बार रेल बजट पेश करने वाले मंत्री कौन थे? जॉन मथाई, लालू प्रसाद यादव, नीतीश कुमार, ममता बनर्जी। और ये चारों ही लोग हमारे देश में केंद्रीय रेलवे मंत्री के पद पर रह चुके हैं, जिनमें से जॉन मथाई पहले थे। पहले कौन थे? जॉन मथाई पूरे देश के। तो जरा बताइएगा, छह बार रेल बजट किसने पेश किया है? जी, लालू प्रसाद यादव। जब तक है समोसे में आलू तब तक है बिहार में लालू, है ना। तो यहाँ आरजेडी प्रमुख जो थे लालू प्रसाद यादव जी, अभी तो खैर नहीं है, बहुत सालों से उनकी सरकार नहीं आ रही है, नीतीश कुमार जी की है, लेकिन अभी भी गठबंधन में है सरकार, जेडीयू के साथ आरजेडी का गठबंधन ही चल रहा है। ठीक है, तो उन्होंने ही छह बार लगातार क्या किया है, रेलवे बजट पेश किया है। अगला प्रश्न देखिएगा, अभी कौन प्रमुख है उसके? तेजस्वी यादव, उनके सुपुत्र। अगला प्रश्न क्या है, विश्व में बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? यानी कि बॉक्साइट सबसे ज्यादा कहाँ पे उत्पादित किया जाता है, किस देश में उत्पादित किया जाता है? यूएसए, जमैका, चिली, ऑस्ट्रेलिया। क्या होगा राइट आंसर? नाहिद हुसैन जी बहुत हंस रहे हैं, क्या बात है नाहिद। एंड uh, एक बच्चे का बड़ा लंबा सा कमेंट आया, इतना लंबा कमेंट पढ़ने में मुझे लग रहा है बहुत जल्दी हो जाएगी, हम पढ़ ही नहीं पाएंगे। जरा बताइएगा यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? ऑस्ट्रेलिया। बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया। राइट आंसर क्या होगा? डी। गलत आंसर आया है, मैं बता दूं 90% बच्चों का गलत आंसर था पिछले क्वेश्चन का। पिछले क्वेश्चन का आंसर 90% बच्चों ने गलत दिया था। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन the third pillar how the markets and the state leave the community behind, ये किसकी पुस्तक है? ये अर्थशास्त्र से संबंधित है, यानी कि इकोनॉमी पर एक तंज कसा गया था। तो जरा बताइएगा ये किसकी फेमस पुस्तक है? रघुराम राजन, रुचिर शर्मा, जयराम रमेश, पी चिदम्बरम। रघुराम राजन साहब की है। रघुराम राजन साहब हमारे यहाँ के एस एक्स आरबीआई गवर्नर है, एक्स आरबीआई गवर्नर है। ये किस, ये अभी इस समय कौन है आरबीआई गवर्नर? शक्तिकांत दास जी, 25वें नंबर के। उनसे पहले कौन थे नोटबंदी के समय पे? उसके बाद वो भाग गए, क्या नाम था उनका? उर्जित पटेल। तो उर्जित पटेल से भी पहले कौन थे? रघुराम राजन। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा, कौन सा शास्त्रीय नृत्य आमतौर पर विष्णु के इस विष्णु जी के स्त्री रूप से की कहानी कहता है? यानी कि वो जो जो शास्त्रीय नृत्य है वो भगवान विष्णु के स्त्री रूप को बताता है। तो हम सभी अगर हम जानते हो तो इसके बारे में आप बता सकते हैं कि मोहिनी रूप धारण किया था, ठीक है, बचाने के लिए। अब यहाँ पे देखिएगा राइट आंसर क्या है? मोहिनी अट्टम। क्या है? मोहिनी अट्टम। ठीक है, तो मोहिनी अट्टम जो है वो मोहिनी स्वरूप से ही संबंधित है। और मोहिनी अट्टम कहाँ का, कहाँ का नृत्य है? केरल का, क्योंकि केरल में दो हैं, कौन कौन से? मोहिनी अट्टम और कथकली, ये दो शास्त्रीय नृत्य है। सत्रिया कहाँ का है? सत्रिया असम का शास्त्रीय नृत्य है। कथक कहाँ का है? यूपी यानी उत्तर प्रदेश। मणिपुरी नाम से क्लियर है कि मणिपुर का है। ठीक है, टोटल कितने शास्त्रीय नृत्य हैं? टोटल आठ है, है ना? कुचिपुड़ी, ओडिसी और आपका भरतनाट्यम, ये सब भी है। अगला प्रश्न देखिएगा, प्रोजेक्ट हिम तेंदुआ, हिम तेंदुआ यानी कि स्नो लेपर्ड। तो स्नो लेपर्ड जो है ये हिमालयन रेंज में चलाया गया था, जहां पे किसका आच्छादन होता है? जहां पे बर्फ का आच्छादन होता है, क्योंकि भैया ये हिम, हिम तेंदुआ है, ये केवल हिम वाली जगह पे ही रख रह सकता है। हिम का अर्थ ही होता है बर्फ। तो बताइएगा ये प्रोजेक्ट यानी कि इनकी वृद्धि, इनकी इनकी जो ब्रीडिंग है उसको बढ़ाने के लिए, इनकी इनकी जो संख्या है उसमें वृद्धि करने के लिए, इनको अनुकूल परिस्थितियां प्रोवाइड करने के लिए प्रोजेक्ट चलाया गया था। कब चलाया गया? 2009 में। सी होगा राइट आंसर। राइट आंसर क्या होगा? 2009। ठीक, अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पर क्या है आपका, गुप्त काल के दौरान, गुप्त काल में एक प्रमुख क्षेत्र होता था जिसे क्षेत्र कहा जाता था। तो क्षेत्र का मतलब क्या होता था गुप्त काल के दौरान? जो खेती योग्य भूमि होती थी, बंजर भूमि होती थी, जंगल या वन भूमि होती थी, या फिर रहने योग्य भूमि को बोला जाता था। जी ए ऑप्शन आंसर आ रहा है। आयुष राज जी, उत्तम सिंह एंड उपेंद्र कांत, आत्मराज, जितेंद्र इंडियन। चलिए के के रॉय जी, सुधाराज, चलिए देखिएगा राइट आंसर होगा खेती योग्य भूमि। तो खेती योग्य भूमि को ही क्षेत्र बोला जाता था। और क्षेत्र जो है ना वो खेत का ही तत्सम है। खेत जो हम लोग खेत खेत कहते हैं ना कि मेरे खेत में ये है, मेरे खेत में वो है, तो खेत जो है वो एक तद्भव शब्द है। क्या है? तद्भव। और तत्सम इसका क्या होता है? क्षेत्र। ठीक है, क्या होता है? क्षेत्र। अगला प्रश्न देखिएगा, सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान ये किस राज्य में स्थित है? महाराष्ट्र, जम्मू कश्मीर, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश। क्या होगा राइट आंसर? जरा फटाफट से आंसर दीजिएगा। सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? मोहम्मद राजन ए एंड सम्राट सिंह जी जे के, बिल्कुल सही उत्तर है, जम्मू कश्मीर में स्थित है सलीम अली। और लद्दाख में कौन सा है? कोई बताएगा लद्दाख में कौन सा है? चलिए लद्दाख में कौन सा फेमस है, कमेंट करके बताइएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा बर्ड फ्लू का कारक है? और मैं अभी बता दूं, आज 11 बजे की क्लास हुई थी, जो बच्चे नहीं देख पाए हैं मैं बता दूं, हाँ हालांकि थोड़ा सा लेट क्लास आपकी स्टार्ट हुई थी, तो 11 बजे की क्लास में आज बिहार एसआई मेंस का पेपर सॉल्व कराया गया है। बिहार एसआई मेंस का जो लेटेस्ट एग्जाम हुआ था वो 2022 में 24 अप्रैल को हुआ था। तो 24 अप्रैल की इस परीक्षा के जितने भी जीएस के क्वेश्चन थे वो सारे क्वेश्चन आपके उस क्लास में कराए गए हैं। अगर किसी वजह से आप क्लास नहीं देख पाए हैं तो जरूर देख लीजिएगा। अब देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा बर्ड फ्लू कारक है? H5N1। क्या होगा राइट आंसर? H5N1 flu से बर्ड फ्लू। बर्ड फ्लू किसमें था? मुर्गों में था, है ना। आपने देखा होगा जब बर्ड फ्लू फैल जाता है हम लोगों के एग्जाम रद्द होगा मैम। चलिए वो तो बात की कहानी है, हमें हमारी जो कहानी है वो तैयारी करानी है, है ना। हम लोगों को तैयार रहना है, डिसीजन कुछ भी हो हमें हमें ना सोचना पड़े, ठीक है। वैसे जहां तक नहीं रद्द होगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा, मानव विकास पर सबसे अधिक जोर दिया गया था कौन सी पंचवर्षीय योजना में? जी बताइएगा, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी। किसमें कहा गया कि ह्यूमन रिसोर्स पे अब बल देने की जरूरत है, यानी मानवों को शिक्षित करने, उनको स्किल करने, उनको निपुण बनाने, उनको दक्ष दक्ष बनाने की जरूरत है, यानी अलग अलग तरीके के गुणों से सिखाना होगा, शिक्षा पर जोर देना होगा। तो वो कौन सी पंचवर्षीय योजना थी? पांचवी पंचवर्षीय योजना। तो पांचवी में जो है वो मानव विकास संसाधनों पर ज्यादा जोर दिया गया। और अगर आपको पता हो हमारे देश में जो शिक्षा मंत्रालय है, शिक्षा मंत्रालय जो है वो कब बना? शिक्षा मंत्रालय के नाम से अगर देखा जाए तो शिक्षा मंत्रालय अभी हाल ही में 2021 में बना कि 2020 में बना? जरा बताइएगा कमेंट कर कमेंट करके बच्चे बताएंगे कि 2020 में या 2021 में कब बना।
ठीक है, क्योंकि पहले इसका नाम क्या था? एचआरडी मिनिस्ट्री, यानी ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, उसी का नाम बदल के एजुकेशन मिनिस्ट्री हो गया। अब यहाँ बताइएगा, प्रोटेम स्पीकर को शपथ कौन दिलाता है? प्रेसिडेंट साहब ही दिलाते हैं, यानी चाहे स्पीकर हो चाहे प्रोटेम स्पीकर हो, यानी सिर्फ और सिर्फ मेंबर्स। प्रोटेम स्पीकर का काम क्या होता है? प्रोटेम स्पीकर जो नई नई लोकसभा बनी है उनके सदस्यों को शपथ दिलाने का काम करते हैं, यानी भैया शपथ ले लो, सदस्य बन जाओ, तभी तो तुम नया स्पीकर चुनोगे। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से किसने भारत में पहली मस्जिद कुव्वतुल इस्लाम जो कि दिल्ली में स्थित है इसका निर्माण करवाया था? जरा बताइएगा, कुव्वतुल इस्लाम इन्हीं के नाम पर है, कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसका निर्माण कराया और उसका नाम भी अपने ही नाम पर रखा, कुव्वतुल इस्लाम। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत है? अब इस साइड क्या दी हुई है आपको? पर्वत चोटियां, यानी कि पर्वत चोटियां संबंध से संबंधित प्रश्न है। और यहाँ क्या दिया हुआ है? इनसे संबंधित पर्वत श्रृंखला क्या दी हुई है? पर्वत श्रृंखला। तो जरा बताइएगा इनमें से कौन सा गलत मैच हुआ है, यानी कि सही मैच नहीं है। जी प्रिया यादव जी, अंबिका प्रसाद जी, रुंजन कुमार, कामदेव, ऋतुराज, चलिए पूजा पटेल जी, नाहिद हुसैन, जितेंद्र, पप्पू यादव एंड डार्क मिक्स, चंदन यादव जी, चलिए बताइएगा, सोनी कुमारी, राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? कौन सा गलत मैच किया गया है? कौन सा गलत मैच है? अरमाकोंडा, क्योंकि अरमाकोंडा जो है वो पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी है, पूर्वी घाट की, ईस्टर्न घाट की, पश्चिमी घाट की नहीं है, तो ये आपका गलत हो गया है। बाकी धूपगढ़ चोटी जो है वो सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी है, कहाँ पर है? एमपी में स्थित है, एमपी में स्थित है धूपगढ़ चोटी। और डोडा बेटा किसमें है? पश्चिमी घाट में है। और गाडविन आस्टिंग जो है यानी माउंट केटू जो है वो आपके हिमालय में स्थित है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा, बंद अर्थव्यवस्था, यानी अगर हम कहें कि बंद अर्थव्यवस्था है तो बंद अर्थव्यवस्था का क्या मतलब होता है? निर्यात केवल बंद है, आयात निर्यात दोनों बंद है, केवल आयात बंद है, या फिर सिर्फ पूंजी पर नियंत्रण किया गया है? तो जरा कमेंट करके सारे बच्चे बताएंगे राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर, बंद अर्थव्यवस्था का क्या मतलब होता है? <coughs> जी बी स्टॉप दोनों, हाँ बिल्कुल सही उत्तर है। <coughs> सॉरी अचानक से जैसे खांसी का लग रहा है थोड़ा। बंद अर्थव्यवस्था का मतलब ही है कि ना हम <coughs> क्लोज्ड इकोनॉमी, यानी ना तो हम किसी से सामान मंगाएंगे ना किसी को अपने यहाँ का सामान देंगे, यानी क्लोज्ड है, हम अपने यहाँ खुद ही आत्मनिर्भर हैं, आत्मनिर्भर हैं यानी कि जरूरत पड़ेगी तो ले लेंगे, लेकिन जहां पे क्लोज्ड इकोनॉमी होती है वहां पे लिया ही नहीं जाता है, उसी सामान का हम प्रयोग करते हैं जो सामान हम खुद प्रोड्यूस करते हैं, खुद मैन्युफैक्चर करते हैं। केक अधिक खा लिया है मैम आपने, अच्छा केक ज्यादा खा लिया, लग रहा है वीडियो देख लिया है आपने, लेकिन केक मैंने ज्यादा नहीं खाया भाई। अगला प्रश्न देखिए अगला प्रश्न है, कैपिटल गेन टैक्स का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? अगर कहा जाए कि आपके ऊपर कैपिटल गेन टैक्स लग रहा है तो ये टैक्स किस चीज पर लगाया जाता है? ये टैक्स किस चीज पर लगाया जाता है? कैपिटल गेन। मैम पानी पी लीजिए, चलिए थोड़ा सा पानी पी ही लेते हैं, आप लोगों की बात मानते हैं, है ना, हो सकता है कोई फर्क पड़ जाए। चलिए तो यहाँ पे देखिएगा राइट आंसर क्या होगा कैपिटल गेन के संबंध में? संपत्ति विक्रय, यानी कि जब हम कोई भी, मान लीजिए हमने कोई संपत्ति खरीदी, घर खरीदा, कार खरीदी या कुछ भी खरीदा, ऐसी कोई संपत्ति खरीदी, बिल्डिंग खरीदी, जमीन खरीदी, ऐसी संपत्ति जिसका दाम हमेशा बढ़ता रहता है, यानी कि आज हमने मान लीजिए दस लाख में खरीदी और कल बेच रहे हैं उसको पंद्रह लाख में, तो हमें फायदा हो रहा है या नहीं? यानी कि हमें पांच लाख का फायदा हो गया। तो आप कहें कि नहीं भैया हमें फायदा नहीं है, मेरा बिजनेस थोड़ी ना है, तो कई लोग तो इस चीज का बिजनेस ही करते हैं, यानी प्रॉपर्टी खरीदते हैं, प्रॉपर्टी बेचते हैं, प्रॉपर्टी खरीदते हैं, प्रॉपर्टी बेचते हैं, प्रॉपर्टी डीलिंग का काम है, तो उनकी इनकम तो यही होती है ना, उनकी इनकम तो यही है। तो अब ये इनकम इनकी फिक्स नहीं होती है, लेकिन मिलती जरूर है, कभी पांच लाख का फायदा हो रहा है, कभी दस लाख का, तो इस पर जो टैक्स लगता है वो टैक्स कैपिटल गेन कहलाता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा। मैम क्या कह रही हैं? सोनी मैम के बारे में सही बोलो। कौन सो, भैया सोनी जी आपने मेरे बारे में कुछ गलत बोला है, अगर गलत बोला है तो मुझसे डायरेक्ट बोल दीजिए, कोई बात नहीं। अब यहाँ पे देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ में स्थित है? चलिए फटाफट से बच्चों बताइएगा। इंद्रावती आंसर आ रहा है डी, बिल्कुल सही उत्तर है इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान, लेकिन इसका थोड़ा हिस्सा आपके एमपी में भी है, <clears throat> यानी कि इसका थोड़ा सा पोर्शन आप देखेंगे कि मध्य प्रदेश में भी पड़ता है। ठीक है, इंद्रावती नदी के ही आसपास इसका एरिया है, उसी के बेसिन के पास। निम्नलिखित में से किसकी उपाधि राजा जी थी? यानी कि किसको हम लोग राजा जी की उपाधि के नाम से भी जानते हैं या राजा जी के नाम से भी जानते हैं? राजगोपालाचारी, रविन्द्रनाथ टैगोर, भगत सिंह, चितरंजन दास। क्या होगा राइट आंसर? <clears throat> जी राजगोपालाचारी, बिल्कुल सही है, राजगोपालाचारी जी, यानी कि सी राजगोपालाचारी, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी जी, जो हमारे देश के पहले गवर्नर जनरल थे अगर भारतीयों में देखा जाए। ठीक है, तो इनको राजा जी की उपाधि दी गई थी। अगला प्रश्न देखिएगा, नरौरा नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र भारत के किस राज्य में स्थित है? नरौरा नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में स्थित है? UP, MP, Rajasthan, Gujarat. A answer आ रहा है यूपी, बिल्कुल सही उत्तर है नरौरा यूपी। अगला प्रश्न क्या है, लोकपाल विधेयक पहली बार लोकसभा में किस वर्ष पेश किया गया था? लोकपाल जो इतना देर में जाके कहा जाए कि कि लागू हुआ, लेकिन विधेयक की बात यहाँ पे हो रही है। विधेयक का मतलब बिल, यानी पहली बार जो प्रस्ताव लाया गया, बिल जो लाया गया, वो वो लोकसभा में कब पेश किया गया था? ग्यारह सौ बानवे में। भैया ग्यारह सौ बानवे में तो तराइन का दूसरा युद्ध हुआ था। अब यहाँ पे देखिएगा राइट आंसर क्या होगा? उन्नीस सौ अड़सठ में। पहली बार कब लाया गया? उन्नीस सौ अड़सठ। <clears throat> अगला प्रश्न देखिएगा, 2011 की जनगणना के अनुसार अगर 2011 की जनगणना देखें तो बिहार की साक्षरता दर कितनी थी? बिहार की साक्षरता दर कितनी थी? जल्दी से बताइएगा। बिहार वैसे सेकंड लास्ट था, यानी कि पीछे से अगर देखा जाए तो दूसरे नंबर पे था, लेकिन अब मुझे लगता है कि बिहार के इतने होनहार छात्र अभी तैयार हो रहे हैं जो लगातार इतनी मेहनत कर रहे हैं, इतना परिश्रम कर रहे हैं, इतनी पढ़ाई कर रहे हैं, आगे आने वाली जो सेंसस होगी यानी जो अगली जनगणना होगी उसमें ये सूरत जरूर बदलेगी, उसमें ये तस्वीर जरूर बदलेगी, यानी कि साक्षरता दर में हमें बहुत बड़ा चेंज देखने को मिलेगा क्योंकि ये बच्चे इतनी अच्छी तरीके से डेडिकेटेड हैं। राइट आंसर क्या होगा? 61.08%, यानी कि आपका सी होगा आंसर। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा, भारत में पहली टकसाल कहां पर स्थापित की गई थी? टकसाल का मतलब होता है मिंटिंग, यानी कि जहां पर क्या किया जाता है? सिक्कों की ढलाई। क्या होती है? सिक्कों की ढलाई होती है, जिसे हम लोग टंकशाला भी कहते हैं, टंकण जहां पे होता है। तो भारत की पहली टकसाल कहाँ स्थापित की गई थी? <clears throat> जी सी आंसर आ रहा है कोलकाता। सुरेंद्र जी, आर्यन, जुल्फी ए, सोनी कुमारी जी मुंबई। राइट आंसर क्या होगा? कोलकाता, यानी कि A is the right answer. पहली टकसाल कहाँ स्थापित की गई थी? कोलकाता। अगला प्रश्न देखिएगा, और मुझे पता है इसमें से 50% बच्चों ने गलत आंसर दिया था, 50% बच्चों ने मुंबई आंसर दिया था। मैंने खुद अभी पूरी की पूरी चैट ऑब्जर्व की तो 50% का गलत था। अगला प्रश्न देखिएगा, प्योंगयांग किस देश की राजधानी है? प्योंगयांग मालदीव, मंगोलिया, मलेशिया, उत्तर कोरिया। क्या होगा right answer? Maldives, Mongolia, Malaysia, उत्तर कोरिया। बिल्कुल उत्तर कोरिया की है राजधानी, क्योंकि मालदीव की क्या है? माले। मंगोलिया की क्या है? उलान बटार। क्या है? उलान बटार। और मलेशिया की क्या है? कुआलालंपुर। क्या है? कुआलालंपुर। और उत्तर कोरिया की क्या है? प्योंगयांग। और दक्षिण कोरिया की क्या है, यानी साउथ कोरिया की क्या है आपकी? सियोल। क्या है? सियोल। और उत्तर कोरिया से संबंधित कौन सा वो सन की तानाशाह है? किम जोंग। ठीक है, किम जोंग वाला देश है नॉर्थ कोरिया। अगला प्रश्न देखिएगा, पाक की खाड़ी कहाँ पर स्थित है? अगर हम पाक की खाड़ी की बात करें तो पाक की खाड़ी जो है वो कहाँ पर स्थित है? कच्छ की खाड़ी, यानी कच्छ की खाड़ी और खंबात की खाड़ी के बीच, अंडमान निकोबार द्वीपों के बीच, मन्नार की खाड़ी और बंगाल की खाड़ी के बीच, या फिर लक्षद्वीप और मालदीव के बीच। क्या होगा राइट आंसर बताइएगा।
लक्षद्वीप और मालदीव के बीच, मन्नार और बंगाल की खाड़ी के बीच, अंडमान और निकोबार के बीच, कच्छ और खंबात के बीच। क्या होगा राइट आंसर? चलिए यहाँ पे सी आंसर आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है। मन्नार की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी और आपकी बे ऑफ बंगाल यानी बंगाल की खाड़ी के बीच में स्थित है। कौन सी? पाक की खाड़ी, ठीक है, पाक की खाड़ी। और दोनों ही श्रीलंका का विभाजन करती हैं। जो पाक की खाड़ी है वो थोड़ा सा आपकी उत्तर दिशा में है और जो मन्नार की खाड़ी है थोड़ा सा दक्षिण यानी और नीचे है। अगला प्रश्न देखिएगा, भारत सरकार ने निम्नलिखित में से किस द्वीप में पर्यटन को अवैध कर दिया है? यानी कि पर्यटन को अवैध बना दिया है, वहां पे जो भी जाएगा वो इलीगल माना जाएगा और उसके ऊपर दंड दिया जाएगा, उसे दंडनीय माना जाएगा। तो कौन सा वो द्वीप है, क्या नाम है इसका? सेंटिनल द्वीप। कौन सा? सेंटिनल द्वीप। क्योंकि इसमें जो आखिरी केस हुआ था वो अमेरिका के एक पत्रकार थे, पहुंच गए थे, उनको मार डाला गया। वहां की जो जनजाति थी आदिवासी, उन्होंने उनको मार डाला, तो इसके बाद से वहां पे पर्यटन बंद कर दिया गया। ठीक है, चलिए चलिए यहाँ बताइएगा, भरतपुर पक्षी पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? भरतपुर, कर्नाटक, उड़ीसा, केरल, राजस्थान। क्या होगा राइट आंसर? भरतपुर कहाँ पर है? डी आंसर आ रहा है अंकुर पासवान जी, राहुल कुमार जी, अमन सिंह, शोएब आलम D, Himanshu Singh and Rahul, Gulfisha, Gulshan Kumari, Mini Kumari. Right answer होगा डी। तो राजस्थान में आपका कौन कौन सा है? सरिस्का है, केवला द्वीप है, रणथंभौर है, भरतपुर है, ठीक है, तालछप्पर है। अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पर, बेमेल युग्म को पहचानिए। क्या इसके बाद कोई क्वेश्चन है? हाँ है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा <clears throat> टाइम क्या हो रहा है भाई? टाइम है थोड़ा सा। बेमेल युग्म को पहचानिए। चाय असम, मूंगफली बिहार, नारियल केरल, गन्ना उत्तर प्रदेश। क्या होगा राइट आंसर बताइएगा? चाय असम, मूंगफली बिहार, नारियल केरल, गन्ना उत्तर प्रदेश। कहेंगे मैम ये क्या कर रही हैं, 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 ये क्या है, है ना? तो देखिएगा यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? बी। बी वाला गलत है बेमेल युग में, क्योंकि जो मूंगफली होती है वो कहाँ पे पाई जाती है? हमारे महाराष्ट्र और गुजरात में। कहाँ पे होती है सबसे ज्यादा? महाराष्ट्र और गुजरात में। बाकी सही लिखा है, चाय असम, नारियल केरल, और गन्ने का संबंध किससे है? उत्तर प्रदेश से। और महाराष्ट्र गुजरात का संबंध मूंगफली से है, क्योंकि इसके लिए क्या चाहिए होती है? काली मिट्टी, और साथ ही साथ कपास के लिए भी चाहिए होती है। तो काली मिट्टी हमारे इधर साइड नहीं बल्कि हमारे पश्चिमी छोर पे मिलती है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा। <clears throat> अग, अगले प्रश्न में एक चीज और चेक कर लेते हैं। चलिए चलिए अब यहाँ पर क्या करना है आपको, यहाँ पर ये आज आपका एमडी md classes का होमवर्क प्रश्न है, होमवर्क प्रश्न है। और कल मैंने सभी के कमेंट पढ़े थे, हालांकि बर्थडे के कमेंट ज्यादा थे लेकिन आंसर के भी कमेंट बहुत सारे बच्चों ने किए हुए थे। तो आज भी इसका आंसर आपको एमडी होमवर्क में करना है कि भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में अब तक कोई भी महिला मुख्यमंत्री नहीं बनी है। और लक्ष्य बैच आप जरूर ले लीजिए यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए। और यहाँ पर देखिएगा <clears throat> एक जो महामैराथन आपकी चलने वाली है, किस चीज की लेकर, यहाँ पर देखिएगा महामैराथन है आपकी प्री, ये, ये किस चीज की महामैराथन है, रेलवे पर। तो रेलवे पर आपकी महामैराथन आ रही है, तो इसके लिए बिल्कुल पूरी तरीके से आप तैयार रहिए। ये फ्री क्लास है आपकी पूरी यूट्यूब पर। तो 24 दिसंबर को मैथ्स की मैराथन होगी, 25 दिसंबर को जीके जीएस की होगी और 26 दिसंबर को आपको रीजनिंग की मैराथन होगी। तो 24 दिसंबर को सुबह 9 बजे, 25 दिसंबर को सुबह 9 बजे और 26 दिसंबर को सुबह 9 बजे आपको रेडी रहना है। तो रेलवे की जो तैयारी कर रहे हैं बच्चे उनके लिए महामैराथन क्लास है। और जो बच्चे पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं, अभी हमारे लॉन्च ऑफर प्राइस में चार सौ निन्यानवे रुपए में आपको ये बैच मिल रहा है, तो जरूर ले लीजिएगा। <clears throat> ठीक है, तो आज की क्लास कैसी लगी? कोई भी दिक्कत है, कोई भी प्रॉब्लम है, कोई चीज बतानी है या समझानी है या कुछ भी करना है, या आपको पहली बात तो md classes का होमवर्क करना है, तो क्लास के बारे में अपना रिव्यू आप हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, keep learning, keep earning, because learning is earning. Bye bye and take care.